बस्तर समाने वन मंडल में लंबे समय बाद बाग की उपस्तिती दर्ज की गई है करपा वड़क से लगे जंगलों में बाग अक्तूबर मैने के पहले सप्ता से पालतु मवेशियों को अपना शिकार बना रहे हैं वन विवाग के ट्रैप कैमरे से इसकी पुस्टी हुई है जिसके बाद इलाके के करीब 25 गाओं में अलट जारी कर दिया गया है गाओं गाओं में मुनादी कराई जा रही है और लोगों को साफधानी पूर्वक जंगल में जाने की सला दी जा रही है माना जा रहा है कि सीधा नदीच छेत्र से ये बाग बस्तर तक पहुँचा है हालांकि वन विबाग इस पूरे मामले में कुछ कहने से बच रहे हैं उन गाओं में लगातर उनके मुनादी करके जनता को अगाह कर रहे हैं ताकि वे जो है जंगलों और कम ही जाएं तो जादा अच्छा है क्योंकि उसको किसी तरस को डिस्टर्बेंस नहीं होना थी यह वीडियो भी वाइल हुआ है वो पूरी तरस से माकीम फेक नहीं हुझ है तो इस खवार की जादा जानकारी देने के लिए हमारे साथ हमारे समवाद दाता नरेश मिश्रा जुर चुके है नरेश जी बताएं कि बस्तर में बाग ने दस्तक दी है क्या है पूर अपडेट तालों से बाग की उपस्थित नहीं रही है और पहली बार ये करपावण से लगे जंगलों में इसकी उपस्थित की जानकारी मिली है हाला कि अभी तक वन्विभाग आदिकारिक तर पर इसकी पुष्च्च नहीं कर रहा है लेकिन अपुष्ट सुत्रों से पूरी तरह से धज्दिक हो चुकी है कि बाग नहीं आप इछले दिनों शिकार किया है और इस वज़े से ही मुनादी आत्पाक के 25 गावों में की जा रही है जो यह जगों पर हैसा नुमान है कि बाग इस शेतर में अभी हो सकता है और उसके बाद से ट्रैप केमरे भी जगा जगा लगाए गया है तो क्योंकि लगातार इसकी चर्चा है इसलिए करी तरह कि वीडियो भी वाइरल हो रहे हैं में बाग को अलग अलग जगा देखे जाने के लेकिन इन वीडियों को तद्रीक करते हुए भी विबाग ने कंफर्म किया कि दूसरी जगा कि लिए